ये किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल है, जिसका मतलब रूसी में होता है। मिग इकतीस फॉक्सहाउंड से जुड़ा हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये केवल एक मिसाइल ले जा सकता है। या इसे छह मिसाइल ले जाने के लिए भी फिट किया जा सकता है, जो टुपोलेव 22 बॉम्बर से लॉन्च करने के लिए तैयार होते हैं। इसमें लगभग सात बुनियादी भाग होते हैं और हम प्रणोदन से वारहेड तक कैसा दिख सकता है, इसके अंदरूनी हिस्सों को भी देखेंगे। दबवर्स द्वारा संचालित। लेकिन मुख्य सवाल यह है, क्या ये वाकई हाइपरसोनिक मिसाइल है? हम अपने बेहतरीन दर्शकों से फीडबैक लेंगे, इसलिए बने रहें और कोई अपडेट मिस न करें। दबवर्स से चलाया गया। हाइपरसोनिक मिसाइल वह प्रोजेक्टाइल होती है जो ध्वनि की गति से 5 से 25 गुना अधिक गति से यात्रा करती है। यह मैक पाँच ऊपर है। ये मिसाइलें बेहद तेज होती हैं और सतह से हवा मिसाइल रक्षा प्रणालियों के लिए पैट्रियट मिसाइल की तुलना में निशाना बनाना बहुत कठिन होता है। और वे रडार ट्रैकिंग को भ्रमित करने के लिए जिग जाग या यादृच्छिक पथों पर भी चल सकते हो। कई प्रकार की हाइपरसोनिक मिसाइलें हैं, जैसे अमेरिकी एयर ब्रीदिंग स्क्रैमजेट मिसाइल, जिसका अभी भी परीक्षण चल रहा है। लेकिन इसकी एक मिसाइल की खर्च की खगोलीय लागत दल पंद्रह मिलियन या उससे अधिक होती है। किंजल की लागत लगभग दल चार से दल पाँच मिलियन होती है, लेकिन यह एक उचित तुलना नहीं है, क्योंकि अमेरिकी मिसाइल की गति मैक पंद्रह से अठारह होती है, जो बहुत अधिक है। इसके अलावा ये नोट किया जाना चाहिए कि ये मिसाइल सोवियत काल में विकसित इस्कंदर बैलिस्टिक मिसाइलों के जैसी है। चलो उन्हें साइड बाय साइड करके तुलना करें। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये बहुत समान है, क्योंकि कुछ विश्लेषकों का मानना है कि इन्होंने अपने अधिकांश भाग इस्कंदर भूमि आधारित बैलिस्टिक मिसाइलों से उधार लिए हैं। इसे किसी व्यक्ति से तुलना करने से आप इसके आकार को समझ सकते हैं और दृश्य रूप से यह हमारी सोच से भी बड़ा दिखता है। चलो इसके क्रॉस सेक्शन को देखते हैं। ये वही है जो हम सोचते हैं कि कैसा दिखेगा। तो इस एनिमेशन को थोड़े से संजोग से देखें। नीचे से शुरू होता है इजेक्शन पॉड, जिसके बारे में हम वीडियो में आगे बताएँगे। दूसरा हिस्सा स्टीयर करने वाले फिन से मिलकर बनता है, जो इन जेट वेंस से जुड़े होते हैं। दबवर्स द्वारा संचालित। जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ेंगे, हम मिसाइल के मार्गदर्शन अनुभाग पाएँगे। और आखिरी हिस्सा है वारहेड सेक्शन, जिसका वज़न लगभग 500 किलोग्राम या 1100 पाउंड है। ये सभी इंजीनियरिंग मिसाइल को मैक 12 की आश्चर्यजनक टर्मिनल स्पीड तक पहुँचाने में मदद करती है, जो लगभग 14,700 किलोमीटर प्रति घंटे या 9,207 मील प्रति घंटे होती है। इसकी रेंज 2000 किमी या 1242 मील होने की रिपोर्ट आई थी।
चलो देखते हैं कि यह कैसे काम करता है। चरण संख्या एक, मिसाइल को मिग इकतीस फॉक्सहाउंड जैसे प्लेटफॉर्म की जरूरत होती है जो लॉन्ग रेंज सुपरसोनिक होता है। इंटरसेप्टर है। यह जेट कम ऊंचाइयों पर मैक एक दशमलव चार तक की अधिकतम गति तक जा सकता है। डबवर्स से चलता हुआ, डबवर्स से चलाया गया। तीसरा कदम, कुछ सेकंड के बाद मिसाइल के इंजन चलते हैं और सुपरसोनिक गति तक पहुंचने के लिए उड़ जाती है। चरण नंबर फोर, ये चुनौतीपूर्ण है क्योंकि बहुत कम जानकारी है। हम मिसाइल के तीन संस्करणों को देख सकते हैं जो काम कर सकते हैं। वर्जन एक, मिसाइल का पहला चरण अलग हो जाता है, जिससे अंतिम चरण अपने लक्ष्य को यादृच्छिक या जिगजैग पथ में पहुंचाने के लिए निकलता है और रडार सिस्टम को भ्रमित करता है। मिसाइलों की हाइपरसोनिक गति के साथ संयुक्त, ये वारहेड के साथ लक्ष्य को मारने पर एक पंच पैक करता है, जिससे बहुत नुकसान होता है। संस्करण दो, इस सुपरसोनिक मिसाइल में एक न्यूक्लियर वारहेड भी लगाया जा सकता है। ये कवर भी निकाल सकता है और वारहेड बाहर निकलता है। इससे यह हल्का हो जाता है और यादृच्छिक रास्ते पर अधिक दूर तक उड़ सकता है। वर्जन तीन, यह मिसाइल पहले चरण को हटाए बिना भी अपने लक्ष्य तक पहुंच सकती है और किसी आम मिसाइल की तरह सिर्फ पंख और मार्गदर्शन प्रणाली का उपयोग करके। ये एक शानदार इंजीनियरिंग उत्पाद है। ये एक बेहद कैपेबल मिसाइल है, लेकिन कुछ विश्लेषकों को लगता है कि यह हाइपरसोनिक प्रोजेक्टाइल नहीं है, क्योंकि हाल ही में एक वीडियो में इसे एनिमेटेड पैट्रियट मिसाइल सिस्टम द्वारा नष्ट करने की भी खबर आई थी, जो दिलचस्प है क्योंकि उसमें मैक तीन या मैक पाँच की गति होती है। टेक्निकल तौर पर पैट्रियट मिसाइल हाइपरसोनिक मिसाइलों में शामिल होती है। राजनीति को छोड़कर इंजीनियरिंग के नजरिए से बताएं कि यह कैसे काम कर सकती थी। तो कृपया हमारी मदद करें और सब्सक्राइब करें। हम शुरू से मूल तीन डी एनिमेशन बनाते हैं, जैसे इस British Challenger tank fire control system और इसके पीछे की इंजीनियरिंग की तरह।